September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो आज मैं pick a card reading लेकर आई हूँ। आज नवंबर की पहली तारीख है, यानी कि फर्स्ट नवंबर है। pick a card reading से ही हम इस महीने की शुरुआत करने वाले हैं। तो गाइस आज हम देखते हैं कि आपके जो पर्सन है उनको क्या आपकी फिक्र है, क्या आपकी फिक्र उन्हें सताती है, क्या वो व्यक्ति आपकी केयर करता है। अगर फिक्र नज़र आ गया तो समझ लो कि प्यार भी है, अगर फिक्र ही नहीं है, उसे कोई मतलब ही नहीं है आपकी ज़िंदगी से, तो वहाँ पर प्यार होगा भी नहीं, ऐसी जगह पर प्यार टिकता भी नहीं है, है ना। तो फिक्र करता है ये बंदा आपके लिए, ये भी हम देखने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ दूसरे एक टॉपिक को भी मैं कवर करना चाहूँगी कि ये व्यक्ति अगर आपकी फिक्र करता है तो ये व्यक्ति आपसे छुपा क्या रहा है। जी हाँ, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो इंसान छुपाता भी है, वो खुलकर बता नहीं पाता है। तो दो टॉपिक पर आज की pick a card reading होने वाली है। आपको डिटेल में पूरी रीडिंग देखनी है, स्किप नहीं करना है। जो गाइडेंस निकल कर आएगी आपको उसे फॉलो करना है। तो फिक्र को लेकर और छुपाने को लेकर आज की हमारी रीडिंग होने वाली है। तो गाइज आप में से कितने लोगों के पर्सन का नाम ए से लेकर एम तक आता है? क्योंकि पाइल नंबर वन में हमारा जो अक्षर रखा हुआ है वो है ए से लेकर एम तक। पाइल नंबर वन, अगर इसमें आपके पर्सन का नाम है तो प्लीज़ पाइल नंबर वन को चुनिए। पाइल नंबर टू में सिंपली सिंपली है यहाँ पर एन से लेकर जेड तक, तो जिनके पर्सन का नाम का अक्षर एन से लेकर जेड तक के बीच में आता है तो आपको पाइल नंबर टू चुनना है। और प्लीज़ दुआएं कर लीजिए, मैनिफेस्टेशन कर लीजिए, प्रेयर्स कर लीजिए। देखते हैं कि इस व्यक्ति को आपकी कितने कितनी फिक्र सता रही है और ये व्यक्ति आपसे आखिर छुपा क्या रहा है। तो प्लीज़ चलिए स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन की रीडिंग से। इससे पहले रीडिंग स्टार्ट करूँ, आप सभी से कह देती हूँ कि मैं पर्सनल रीडिंग बिल्कुल नहीं करती हूँ। तो आ, फेक लोग जो आपको अब मेरा नंबर देते हैं अपने नाम से, उस पर भरोसा नहीं करना है, किसी को पैसे नहीं भेजने हैं। मैं कभी पर्सनल रीडिंग नहीं करती हूँ, आप जानते हो इस बात को, है ना। और general reading है तो हो सकता है कि सभी की सभी के लिए रीडिंग ना हो, ठीक है। तो इतना कहते हुए, इतनी गाइडेंस के साथ चलिए पाइल नंबर वन की रीडिंग से हम स्टार्ट करते हैं। क्या इस व्यक्ति को आपकी फिक्र है और ये आपसे छुपा क्या रहे हैं? करेज, वाह, नंबर एट की एनर्जी आई है, courage, the burden, And we have ordinariness. Number eight की एनर्जी दो बार रिपीट होकर आई है, नंबर सिक्स भी आपके लिए निकल कर आया है। तो गाइज चलिए, यूनिवर्स आपसे कुछ कह रही है आपके पर्सन के बारे में। सबसे पहले तो बर्डन का जो ये कार्ड आया है, बोझ है इस इंसान के कंधों पर, या तो जिम्मेवारियां हैं, कुछ चीज़ें हैं जो ये हटा नहीं पा रहा, कुछ चीज़ें हैं जो ये सॉल्व नहीं कर पा रहा। कंधे बहुत ज़्यादा झुके हुए नज़र आते हैं ईश्वर को इस व्यक्ति के। साथ ही साथ कहीं ना कहीं इस बोझ की वजह से ही मैं देख रही हूँ कि ये व्यक्ति वो वो करेज नहीं कर पाया, वो हिम्मत नहीं कर पाया, वो हिम्मत जुटा नहीं पाया। क्योंकि एक रिलेशनशिप को जो है आप अगर किसी के साथ रिश्ते में जाते हो तो उस रिलेशनशिप के लिए आपको तैयार होना होता है। कल को कुछ भी हो सकता है, कल को परिवार से समस्याएं आ सकती है, समाज जो है दीवार बनकर खड़ी हो सकती है, आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने की वजह से भी इंसान कभी-कभी हिम्मत नहीं जुटा पाता। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जिसने इस व्यक्ति को दबाया है, वो हिम्मत करने से दबाया है, ये व्यक्ति वो शो नहीं कर पाया, आपको वो दिखा नहीं पाया, आपका साथ कहीं ना कहीं निभा नहीं पाया। तो इसका जो ताल्लुक है ये जुड़ा हुआ है बर्डन की इस एनर्जी के साथ। समझ गए कि क्यों ये व्यक्ति आपसे अलग हुआ या क्यों ये व्यक्ति आपसे जुदा हुआ। तो आपको समझना है कि ये व्यक्ति उत, इस व्यक्ति की ज़िंदगी उतनी आसान या उतनी जो है सीधी सादी नहीं है जितना हमको दूर बैठकर दिखता है। क्योंकि ईश्वर को दिख रहा है कि इस व्यक्ति ने जो भी किया है शायद वो किसी कमज़ोरी की वजह से किया है, किसी चीज़ की जो है बोझ की तले दबकर जो है इस व्यक्ति ने फैसला लिया है। अगर इस इंसान के व्यक्तिगत लाइफ को अगर हम देखें तो बहुत जो है सादगी और सिंप्लिसिटी यहाँ पर नज़र आती है। ऑर्डिनरीनेस का कार्ड यहाँ पर आया है, तो ऑर्डिनरीनेस का कार्ड यहाँ पर क्या बता रहा है कि ऐसे इंसान को ना जो मिडिल क्लास फैमिली से होता है, ऐसे इंसान को बहुत मुश्किल होता है। अगर किसी से आप प्यार कर लो, इंटरकास्ट मैरिज कर लो या इंटरकास्ट लव कर लो, किसी इंसान के साथ रिलेशनशिप में चले जाओ, तो उतनी हाई फाई लाइफ ना होने की वजह से ये व्यक्ति जो है दूसरों के सामने उतना खुलकर अपने प्यार को दिखा भी नहीं पाता। थोड़ा डरता है, समाज से डरता है, परिवार से डरता है। पहले सोचता है कि अपने फैमिली को वो सारी चीज़ें दे दूं, फैमिली को पहले मना लूँ, फैमिली को कन्विंस कर लूँ, फैमिली के फैमिली की रजामंदी के बाद ही जो है अपने प्यार के लिए कुछ करूँ, रिश्ते के लिए कुछ करूँ। तो थोड़ा डर का भावना, क्योंकि हमारी सोसाइटी ही ऐसी होती है, समाज ही ऐसा होता है जहाँ पर खुलकर प्यार का इजहार करना मुश्किल होता है। तो कहीं ना कहीं ऐसा ही बोझ ईश्वर को इस इंसान के अंदर नज़र आता है कि ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ये इंसान जो है आपके आपका साथ नहीं देना चाहता था, ऐसा बिल्कुल नहीं समझना है आपको, क्योंकि ये व्यक्ति ईश्वर की नज़रों में तो ये व्यक्ति बिल्कुल आपका साथ चाहता था और आपका साथ देना भी चाहता था, पर कुछ ऐसा ऐसी परिस्थिति जो है बन गई या ऐसी सिचुएशन आ गई इनके सामने जिसकी वजह से ये व्यक्ति हिम्मत नहीं जुटा पाया। पर ये तो फ्यूचर पोजीशन पर आकर बैठा हुआ है। करेज का कार्ड जो ये बताता है कि जो आज नहीं हो पाया है वो कल डेफिनेटली होगा। ये व्यक्ति जो है अपनी साधारण सी ज़िंदगी से निकलकर अपने अपने सारे के सारे कर्तव्यों को, दायित्वों को निभाकर, चाहे वो किसी के लिए भी हो, वो निभाकर ये व्यक्ति डेफिनेटली अपने बारे में और आपके रिलेशनशिप के बारे में डेफिनेटली कुछ करेगा, कुछ सोचेगा, हिम्मत जुटाएगा ये व्यक्ति। इतना तो कंफर्म इन तीन कार्ड से निकल कर आ गया है। सिंप्लिसिटी है, साधारण सा पर्सन है, ज़्यादा दिखावा पसंद नहीं है, शो नहीं करता है, अपनी भावनाएं भी ज़्यादा व्यक्त नहीं करना आता इस व्यक्ति को। बहुत सादगी भरी ज़िंदगी इसने जी है, है ना। बहुत ज़्यादा you know कहते हैं ना कि बहुत पैसे रुपए में खेल कर बड़ा हुआ है, ऐसा नहीं नजर आता। इस मेहनती इंसान है और साधारण सी ज़िंदगी जिया है और प्यार करना ही शायद इस व्यक्ति की एक बड़ी भूल हो गई, जिसको निभाने की हिम्मत ये व्यक्ति नहीं कर पाया। तो चलिए आगे देखते हैं कि क्या है। जिन्होंने भी अक्षर ए से लेकर एम तक चुना है, क्या इस व्यक्ति को आपकी फिक्र है? And we have the first card death, major arcana का स्कॉर्पियो आया है, पेज ऑफ कप्स आया है। बहुत इनोसेंट लव नजर आता है इस व्यक्ति का, बहुत मासूमियत वाला प्यार नजर आता है इस व्यक्ति का। Four of cups, seven of wands, क्या इस व्यक्ति को आपकी फिक्र है और ये आपसे क्या छुपा रहे हैं? सवाल दो, जवाब हमें ढूंढना है इन आठ कार्ड्स में। Knight of Swords, Ten of Swords, Temperance, oh my God, Ten of Swords के साथ Temperance, Two of Swords, तो चलिए गाइस, साइन और एलिमेंट आपको बता देते हैं। टेम्परेंस आज आया है, स्कॉर्पियो की एनर्जी है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास सेजिटेरियस की एनर्जी भी निकल कर आई है मेजर अरकाना से। माइनर से हमारे पास वाटर साइन है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, fire sign, Leo, Sagittarius, Aries, Singh, धनु, मेष राशि, एयर साइन, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। इतने ही साइन और एलिमेंट नजर आए हैं गाइस। तो चलिए, क्या सबसे पहले इसको आपको हम बताते हैं कि क्या इस व्यक्ति को आपकी फिक्र है, और दूसरा जो सवाल है वो ये है कि ये व्यक्ति आपसे छुपा क्या रहा है। तो चलिए पहले सवाल का जवाब आपको देते हैं। इस इंसान को इस रिलेशनशिप में मैं देख रही हूँ कि आपसे भी ज़्यादा आपको खो देना, आपको गंवा देना, आपसे दूर हो जाना, इन सारी चीज़ों से भी लेकर मुझे लगता है कि ज़्यादा फिक्र इस रिलेशनशिप को लेकर इस व्यक्ति को हो रही है। क्योंकि मैं देख रही हूँ कि ये बंदा बिल्कुल भी अपने आपे में नहीं है, ये बंदा अपने आप में नहीं है, ये बंदा कुछ और सोच रहा है, ये ये व्यक्ति कुछ और पाने की आस कर रहा है। इस व्यक्ति ने जो रिश्ता आपसे गंवाया है ना, फोर ऑफ कप्स का कार्ड यहाँ पर मैं देख रही हूँ, और फोर ऑफ कप्स के इस कार्ड को देखकर ऐसा लग रहा है कि ईश्वर ने इस व्यक्ति को आपसे मिलाया, आपसे इनका रिश्ता भी बन गया। इस व्यक्ति ने आपके रिश्ते को, आपके प्यार को ये व्यक्ति समझ नहीं पाया, इसे इसने ठुकरा दिया, किसी भी कारण से ठुकराया है, मैं नहीं जानती। एक बर्डन तो निकल कर आया है कि कुछ बोझ था इसके ऊपर, जिस बोझ को हटाकर ये आपका साथ नहीं दे पाया। पर मैं देख रही हूँ कि आज की इस तारीख में इस व्यक्ति को ऐसा लगता है कि इन्होंने सबसे बड़ा चांस, एक मौका जो ईश्वर ने इनको दिया था, है ना, वो मौका इन्होंने गंवा दिया है, गुमा दिया है। सब कुछ खोकर ये व्यक्ति बैठा हुआ है। फोर ऑफ कप्स यानी कि आपका प्यार भी इस व्यक्ति को मिला, आपका साथ भी इस व्यक्ति को मिला, है ना, आपका केयर भी इस व्यक्ति को मिला, और इस व्यक्ति ने जो है किसी और चीज की चाहत में इस व्यक्ति ने आपको ठुकरा दिया। और आज मैं देख रही हूँ कि इनका मन इनके वश में नहीं है, इनका दिमाग इनके वश में नहीं है। ये जिन चीजों में है उन चीजों में ये व्यक्ति खुशियां नहीं तलाश कर पा रहा, इनको सेटिस्फैक्शन नहीं मिल पा रही। इसे अब ईश्वर से एक ही उम्मीद है कि मैंने जिसे ठुकराया है मुझे वो वापस चाहिए, क्योंकि मुझे पता चल चुका है कि मेरी संतुष्टि, मेरी खुशियाँ, मेरा प्यार, मेरा रिश्ता वही एक एक सच्चा, एक ऐसा भावना है जिसके बदौलत ही मेरे चेहरे पर, मेरी जिंदगी में खुशियाँ आ सकती है। तो आप समझ रहे हो कि इस इंसान को जो है आपके साथ के रिश्ते की जरूरत है और वो उसे एक्सपेक्ट कर रहा है, वो उसे चाह रहा है, वो उसे पाने की जो है इच्छाएं कर रहा है, क्योंकि जो इनको दिया गया है या दिया जा रहा है उनमें जो है ये व्यक्ति बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं नजर आता। इसकी एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई है, इस इंसान की उम्मीदें कुछ और है, इस इंसान को जिंदगी में कुछ और चाहिए पर इसे वो मिल नहीं पा रहा है। यानी कि आपका रिश्ता, रिश्ते को लेकर ये व्यक्ति बहुत फिक्रमंद नजर आता है। मैं ये नहीं कह रही कि आपको बहुत ज्यादा ये व्यक्ति जो है आपको बहुत ज़्यादा दिन रात रो रो कर आपके लिए तड़प रहा है, ऐसा मैं नहीं कहूँगी। मैं इसकी एनर्जी में देख पा रही हूँ कि रिश्ते को गंवाना इस व्यक्ति के लिए बहुत भारी पड़ रहा है। ये बिल्कुल आपको let go नहीं करना चाहता, ये बिल्कुल आपको छोड़ना नहीं चाहता, ये बिल्कुल आपको भूलना नहीं चाहता। इस तरीके का जो है इस, इसने अपने हाथ बांध रखे हैं। इसका मतलब क्या है कि इन्होंने सरेंडर कर दिया है ईश्वर के सामने कि मुझे अब किसी चीज़ की दरकार नहीं है, अगर हो सकता है तो तुम मुझे वो ला कर दो जो मैंने गंवाया है, मुझे उसकी ज़रूरत है, मुझे उसकी तलाश है, और जो मेरे पास पड़ा है भले ही वो आप ले लो, मुझसे आप वो चीज़ें छीन कर ले जाओ, मुझे इनकी इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से एक इंसान है जो रिलेशनशिप को लेकर बहुत ज़्यादा जो है ये इंसान हाई एक्सपेक्टेशंस, बहुत ज़्यादा बड़ी उम्मीदें ईश्वर से रख रहा है और कह रहा है कि अगर मेरे चेहरे पर आप खुशी देखना चाहते हो तो मुझे मेरा रिश्ता वापस चाहिए। क्यों रिश्ता रिश्ते के लिए ये व्यक्ति इतना ज़्यादा फिक्रमंद है? क्योंकि इस रिश्ते को इसने चकनाचूर किया है। देखो टेन ऑफ सोर्ड्स, बिल्कुल फोर ऑफ कप्स के नीचे टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है और टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी हमें चीख चीख कर हमें बता रही है, है ना, कि इस व्यक्ति ने इस रिश्ते की कभी कदर की ही नहीं, इस रिश्ते के लायक ये कभी व्यक्ति रहा ही नहीं, है ना। इस इंसान ने इतनी बेदर्दी से हर लम्हे हर पल में आपको इतने गहरे जख्म दिए हैं, इतने गहरे आंसुओं में आपको डुबाया है, आपकी जिंदगी तहस नहस कर दी, आपके साथ का रिश्ता एंड कर दिया, आपके साथ का हर सफर एंड कर दिया, यादों को मिटाने की कोशिश की, आपको भुलाने की कोशिश की। एक रिश्ते का मर्यादा होता है, उस मर्यादा का उल्लंघन इस व्यक्ति ने किया। तो इसी वजह से मैं आपसे बार बार कह रही थी कि आपकी फिक्र से भी ज्यादा इस इंसान को आपके साथ का जो कनेक्शन था, जो आप दोनों का मेल मिलाप था, जो आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग थी, वो मिटने का बहुत गहरा सदमा इस व्यक्ति को लगा है अभी यहाँ पर। और वो क्यों हुआ है, किस वजह से हुआ है, इन्होंने खुद किया है, इनकी खुद की रची हुई ये साजिशें थी, इन्होंने खुद जो है ये चक्रव्यूह रचा था। और इस व्यक्ति को अब इस बात का एहसास हो चुका है कि रिश्ता तो मैंने तोड़ दिया, साथ तो मैंने छोड़ दिया, एंडिंग हो चुकी है हमारे रिश्ते की, पर अब मुझे उस रिश्ते की तलाश है, उस रिश्ते की ज़रूरत है। पर यहाँ पर जो है मेरे सामने ईश्वर कुछ और रख रहा है, इंसान मेरे सामने कुछ और रख रहे हैं, बहुत सारे ऑप्शंस रख रहे हैं, पर मुझे अब उनकी ज़रूरत नहीं है। तो रिश्तों को रिश्तों को गंवाने की फिक्र जो है मुझे इस इंसान की एनर्जी इसमें भली भांति दिख चुकी है। टेम्परेंस आया है। टेम्परेंस किस मकसद से आया है? ऐसे ही थोड़ी अब इस व्यक्ति को ये एहसास हो रहा है कि मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई, मैंने सब कुछ जो है एंड कर दिया, मैंने सब कुछ खत्म कर दिया, और ऐसे खत्म कर दिया कि वापस जाने का रास्ता ही मैंने नहीं रखा, है ना। तो इसके पीछे जो वजह रही है, जो धोखा रहा है, उस धोखे की वजह से ये व्यक्ति अपने आप को इतना ज़्यादा बुरी स्थिति में महसूस करता है कि ना मैं उठ पा रहा, ना मैं जी पा रहा, ना मैं कुछ कर पा रहा, ना मैं जो है उसके, उसको जाकर ये बता पा रहा हूँ कि मुझे अपनी हर गलती का एहसास हो चुका है, मैं उससे माफ़ी भी नहीं मांग पा रहा। तो ये व्यक्ति कहाँ पर गया है? ये व्यक्ति अब अपनी उदासी वाले एक ज़िंदगी को जी रहा है, एक ऐसे ज़िंदगी को जी रहा है जहाँ पर हम कहते हैं ना कि अकेलापन, आइसोलेशन है, है ना। मतलब कहने को होते हैं लोग, घर के आसपास होते हैं, कमरे के अंदर होते हैं, कमरे के बाहर होते हैं, परिवार में लोग, इंसान घिरा हुआ होता है, दोस्तों के बीच में घिरा हुआ होता है, पर एक वो जो उदासी होती है ना मन के अंदर, वो उदासी इंसान को भीड़ में खड़ा करके भी अकेला कर देती है। तो आप समझ लो कि आपके पर्सन की अवस्था भी अभी, अभी कुछ ऐसी ही है कि ये व्यक्ति मन के अंदर, है ना, भीड़ तो बहुत देखता है पर भीड़ के सामने वो खुद को अकेला ही महसूस करता है। तो सन्नाटा है, बहुत ज़्यादा उदासी है। और ये ये सारी की सारी जो है, जो अपनी जो की हुई जो कारनामे है ना इस व्यक्ति के, की हुई जो गलतियां है ना, उसका जो है हर हर एक चीज़ का जो है इस ईश्वर इस व्यक्ति को एक एक सवाल करके पूछ रहे हैं कि तुमने धोखा दिया तो उसके पीछे का कारण क्या था, है ना। तुम्हें तो मैंने बहुत आसानी से एक इंसान दिया था, प्यार करने के लिए दिया था, उस रिश्ते को संभालने के लिए दिया था, पर तुम ही उसे नहीं संभाल पाए। तो ये सारा जो चेंजेस हो रहा है इस इंसान के स्पिरिचुअल जो है माइंड में हो रहा है, इस इंसान के अंतरात्मा में हो रहा है, अंतर मन में हो रहा है कि ये व्यक्ति जो है आज आपके इस रिश्ते की फिक्र कर रहा है, पर रिश्ते की फिक्र तो कर रहा है पर फिर भी ये व्यक्ति कुछ कर नहीं पा रहा है, क्योंकि टेम्परेंस ने, ईश्वर के वरदान ने कह लीजिए, ईश्वर की शक्ति ने इस व्यक्ति के हर हर कदम को रोक दिया है, है ना। कि जब तुम एक रिश्ते को नहीं संभाल सकते, जब एक रिश्ते में तुम वफा नहीं कर सकते, वफादारी नहीं दे सकते, तो तुम्हें भी कोई हक नहीं है कि तुम जिंदगी में आगे बढ़कर कुछ हासिल कर लो, है ना। ना तुम्हें पैसा, ना तुम्हें नाम, ना तुम्हें शोहरत, ना तुम्हें मन का सुकून, तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला। तुम किसी चीज के हकदार नहीं हो। पहले तुम अपनी गलतियों को सुधारो, तुम पहले समझो कि रिश्ता क्या होता है। जब तक तुम ये करोगे नहीं तब तक तुम्हें कोई भी, कोई किसी भी चीज़ में जो है तुम्हें सफलता नहीं मिलने वाली। तो इस तरीके से ईश्वर ने इस इंसान की ज़िंदगी को यहाँ पर रोक रखा है ताकि ये अपनी गलतियों का भरपूर एहसास कर सके। टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है। अभी भी थोड़ा सा माइंड यहाँ पर इनका जो है मुझे लग रहा है कि क्लियर विजन नहीं है, सोच इनकी क्लियर नहीं है, किसे हमें प्रायोरिटी देनी है, किसे हमें वैल्यू देनी है, किसके लिए पहले हमें फैसला लेना है, किस किस चीज़ को हमें बाद में करना है, इन चीज़ों को लेकर ना ये व्यक्ति थोड़ा सा दो राय पर खड़ा हुआ, दो रास्तों के बीच में खड़ा हुआ मुझे नजर आता है। कुछ चीज़ें अभी भी है जो सामान्य नहीं हुई है आप दोनों के रिलेशनशिप में, अभी भी थोड़ा सा कन्फ्यूजन का असर मुझे इस इंसान के माइंड में नजर आता है। अब ये कन्फ्यूजन किस चीज़ को लेकर है ये नहीं पता, क्या पता ये कन्फ्यूजन आपको लेकर हो रहा है कि ये व्यक्ति आए या ना आए, आपको कन्विंस करे या ना करे, आपके साथ आकर माफ़ी मांगे या ना मांगे, क्या आप इन्हें माफ़ करोगे या नहीं करोगे। तो यहाँ पर भी एक कन्फ्यूजन हो सकता है, आपको लेकर थोड़ा सा डाउट हो सकता है, रिलेशनशिप को लेकर थोड़ा सा, क्योंकि माफ़ी नहीं मिलेगी तो रिश्ता आगे बढ़ेगा नहीं, और माफ़ करना नहीं करना ये आपके ऊपर निर्भर करता है। तो इन चीज़ों का भी डाउट हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो ये कार्ड आया था बर्डन का कार्ड, कि हो सकता है कि इन, इनकी अभी भी जो ज़िंदगी की जो प्रॉब्लम्स है वो अभी भी ये सॉल्व नहीं कर पाए हैं, चाहे पैसा नहीं कमा पाए हैं या हो सकता है कि फैमिली को आपके आपके लिए मना नहीं पाए हैं, फैमिली नहीं मानी है अब तक, या फिर अपने उस पोजीशन पर ये व्यक्ति नहीं पहुंच पाया है। तो कुछ ना कुछ चीज़ों को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूज इस व्यक्ति का जो है एनर्जी मुझे नजर आता है। अब देखो डेथ का कार्ड आया है। अब ये तो आपको मैं क्या कहूँ, डेथ का कार्ड तो हमेशा यही होता है ना कि जो एंडिंग हुई, चाहे इसके इसके धोखे की वजह से हुई, चाहे आपके प्यार को ये समझ नहीं पाया, कि कोई कोई भी कारण होगा इस, है ना, ये बेवफाई करता गया इसीलिए एंडिंग हुई। पर एंडिंग इस वजह से नहीं हुई है, एंडिंग हुई है आप दोनों के बीच में जो ख़त्म हुआ है वो ख़त्म हुआ है इसके वजह से, यानी कि साफ साफ दिख रहा है, है ना। या तो आपके बहुत ही बुरे कर्म थे या इस व्यक्ति के बहुत बुरे कर्म थे जिसकी वजह से आप लोग ये भुगत रहे हो और भुगतना पड़ेगा। अभी एंडिंग होनी ही थी, है ना। देखने में सुनने में ऐसा लग रहा है, आप कहोगे कि इस व्यक्ति ने मुझे तो धोखा दिया है भाई, मेरे पीठ पीछे इसने बहुत सारे कांड किए हैं, मुझे बहुत तकलीफ दी है, इसके बहुत सारे अफेयर्स मेरे सामने आ गए हैं, या फिर इसने बस मेरा इस्तेमाल किया है। आप कहने को कुछ भी कह सकते हो, आपके पार्टनर भी हो सकता है कि आपके बारे में कुछ भी कह दे कि गलती तुम्हारी थी तभी जाकर ये रिश्ता तोड़ा है मैंने, तुमने बहुत मुझे प्रेशराइज किया इसलिए तोड़ा है मैंने। पर सच्चाई यहाँ पर यह है कि रिश्ता तोड़ना या रिश्ता बनाना इंसान के हाथ में नहीं होता, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी तय होती है, फैसला ऑलरेडी ईश्वर का होता है। तो एंडिंग होनी थी ताकि एक नया नए तरीके से आप दोनों इस रिश्ते को समझ पाओ, आप नए कर्मा को जो है आप दोनों फिर से जो है लिख पाओ, आप आप दोनों को एक नया काम ईश्वर देगा ताकि आप उस सही रास्ते पर आप लोग चलकर इस रिश्ते को वफादारी के साथ निभा सको। तो यहाँ पर एंडिंग दिखाता है कि एंडिंग नहीं हुई है, एंडिंग यहाँ पर ये दिखाता है कि तुम लोगों ने एंडिंग किया है, तुम लोगों की गलत नीयत ने, तुम लोगों के गलत फैसले ने, वफादारी ना होने की वजह से तुम लोगों ने एंडिंग किया है। पर मेरा तो यहाँ पर अब बिगनिंग होने वाला है, इस रिलेशनशिप का रीबर्थ डेफिनेटली होने वाला है गाइज। अब बढ़ते हैं हम उस दूसरे सवाल के लिए सवाल को लेकर कि ये व्यक्ति आपसे छुपा क्या रहा है। तो ये व्यक्ति आपसे अपनी भावनाएं छुपा रहा है, अपनी गलतियां छुपा रहा है कि इस गलती का कितना बड़ा बोझ है मेरे ऊपर, है ना। ये व्यक्ति आपसे अपने तमाम जुर्मों को छुपाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि इसमें वो कहाँ है ताकत, इसमें वो कहाँ है शक्ति कि ये आकर आपसे कह पाए। ये व्यक्ति आपसे देखो सेवन ऑफ वैंड्स आया है, ये तो अभी भी यही कोशिश कर रहा है कि आपसे छुप जाए, है ना, आप इसे देख ना पाओ, आपको इनकी गलतियाँ दिखाई ना दे, आप, आप इनको फेस टू फेस आकर जो है मिलो ना। ये व्यक्ति तो कोशिश कर रहा है कि मतलब छुप जाए, पर्दे के पीछे छुप जाए, आपसे आपसे छुप जाए, क्योंकि इसमें वो हिम्मत नहीं है आकर सामने आकर इस बात को एक्सेप्ट करने की कि मैं जो ईश्वर के सामने एक्सेप्ट कर रहा हूँ, मेरी गलतियों को एक्सेप्ट कर रहा हूँ, मेरे अंदर बहुत दर्द हो रहा है, मैं जानता हूँ कि मैंने तुम्हें गंवाया है, मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हें हमेशा के लिए खो चुका हूँ, मुझे पछतावा भी है, पर मैं तुम्हें आकर वो चीज़ें कैसे कहूँ, मैं कह नहीं पा रहा हूँ, तो मैं तुमसे दूरी बना रहा हूँ, मैं तुमसे भागने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं तुम्हें इधर उधर ब्लॉक कर रहा हूँ, मैं तुम्हें यू नो मैं तुमसे जो है कन्नी काटने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि तुम्हें मेरा ये चेहरा नजर ना आए, तुम्हें मेरा बुझा हुआ, मेरा उदास चेहरा, पछतावे वाला चेहरा मैं तुम्हें दिखा नहीं सकता, दिखाना नहीं चाहता, क्योंकि मुझे शर्मिंदगी होती है, मुझे शर्म आती है। तो इनका जो पछतावा है ये सबसे बड़ी बात है जो ये व्यक्ति आपसे छुपा रहा है। गाइस, नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है, पेज ऑफ कप्स का कार्ड आया है। ये दोनों ही एनर्जी बताती है कि इस व्यक्ति को आपके पास आने का मन बहुत है। ये व्यक्ति अपनी इस चाहत को भी छुपा रहा है कि मैं चाहता हूँ, है ना, कि एक बार अगर हम दोनों अपनी गलतियों को भूल कर, है ना, तुमने जो किया उसे मैं भूल जाऊं, मैंने जो किया उसे तुम भूल जाओ, क्या हम इन सारी चीज़ों को भूलकर एक नए तरीके से फिर से अपने प्यार का इजहार कर सकते हैं, या फिर एक प्यार का ऑफर मैं तुम्हें देना चाहता हूं तो क्या तुम उसे इनकार करोगे या तुम उसे एक्सेप्ट करोगे, क्या हम इस रिश्ते को एक मौका दे सकते हैं। तो ये व्यक्ति आपसे बहुत ज़्यादा जो है नियर बाई यानी कि आपके करीब आने आने की चाहत भी रखता है और ये भी ये व्यक्ति आपसे छुपा रहा है। इसका मन हो रहा है कि ये व्यक्ति आपके करीब आ जाए, डिस्टेंस को मिटा दे, जितनी भी दूरी है आप दोनों के बीच में, है ना, चाहे इस व्यक्ति ने खुद दूरी बनाई है, है ना, चाहे ये व्यक्ति खुद आपसे दूर हुआ है या आप ही इनसे जो है परेशान होकर कि कितना धोखा सहूं, परेशान होकर आप ही दूर चले गए हो, तो जो भी हुआ है ये व्यक्ति आपके साथ, आपके करीब, आपके नियर बाय आना चाहता है, ऑफर्स लेकर आना चाहता है, प्यार के ऑफर्स लेकर आना चाहता है। और इन चीजों को ये व्यक्ति इसलिए छुपा रहा है क्योंकि ये अभी भी थोड़ा सा डाउट में है, थोड़ा सा कंफ्यूजन में है। अब ये मुझे क्लियर नहीं हो पा रहा कि ये व्यक्ति किस वजह से डाउट में है। क्या आपके पास आने से डर रहा है, आप रिजेक्ट कर दोगे इस व्यक्ति को, इस वजह से डर रहा है, या फिर यहाँ पर कुछ और चीजें हैं जो इस व्यक्ति को आपके पास आने से रोक रही है कि मेरा कर्तव्य अभी खत्म नहीं हुआ, मेरी जिम्मेवारी अभी भी है, उसे मैं पहले पूरा कर लूँ, उसके बाद ही जो है मैं ऑफर्स लेकर उनके करीब जाऊंगा। तो ये सारी चीजें इनके यहाँ पर चल रही है। पर आपको मैं एक और बात बता दूं, टेम्परेंस यहाँ पर है जो इनकी गति को धीमी करता है। जब टेम्परेंस में इंसान होगा तो इनकी इन, इनकी तरफ से कॉल आपको नहीं आएंगे, इनकी तरफ से मैसेज आपको नहीं आएंगे, इनकी तरफ से आपको कुछ भी आ, मतलब कुछ भी मूवमेंट नहीं दिखाई देगी। आपको लगेगा कि एक इंसान था, मुझसे प्यार करके चला गया और मुझे भूल कर चला गया, अब इस व्यक्ति को मेरी जरूरत नहीं है, ये व्यक्ति अपनी जिंदगी में चला गया है। आपको ऐसा लग रहा है पर ऐसा नहीं है। ये टेम्परेंस में इसलिए गया है क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़ा अपराध हुआ है, बहुत बड़ी गलती हुई है, बहुत बड़ा पाप इसने किया है और उस शर्मिंदगी की वजह से जो है ईश्वर इस व्यक्ति को आपके सामने लेकर नहीं आ रहा, क्योंकि पूरा का पूरा इसे जो है प्योरीफाई करना जरूरी है। इस व्यक्ति के अंदर से ये जो तमाम डेविल की जो हरकतें इसने की है ना, जो राक्षसीपन इस व्यक्ति ने आपके साथ दिखाया है ना, उन सारी चीजों को जब तक ईश्वर साफ नहीं करता, इसे भरपूर इसे जो है सजा नहीं देता, तब तक ये इंसान जो है डिले करेगा, देर करेगा आपके सामने आने में। पर टेम्परेंस के ऊपर पेज ऑफ कप्स का आया, कार्ड आया है जो ये बताता है कि इस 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 जो है ट्रांसफॉर्मेशन से, इस बदलाव से जब ये व्यक्ति भरपूर निकल पाएगा, निकल जाएगा, जब ये बिल्कुल प्योर हो जाएगा, आपके आपके सामने आने के लायक हो जाएगा, इसमें वो कॉन्फिडेंस आ जाएगा, तब ये ऑफर्स लेकर आपके पास डेफिनेटली आएगा, ठीक है। नाइट ऑफ सोर्ड्स भी बता रहा है कि जब ये निकलेगा उसके बाद फिर जो है बहुत स्पीड बहुत स्पीड होगा, इनकी रफ्तार बहुत तेज होगी आपके पास आने की। तो जितना भी ये डिले कर रहा है ना, उसे जो है डबल रफ्तार रफ्तार में, डबल स्पीड में ये व्यक्ति आपके करीब आएगा। ये यहाँ पर होने वाला है। और क्योंकि रिबर्थ को होना है, नया जन्म इस रिश्ते का होना है, तो ये चीजें अवश्य होकर ही रहेंगी। समझ गए गाइस? तो चलिए देखते हैं कुछ आपके लिए गाइडेंस या फिर मैसेजेस क्या है। बहुत आपको डिस्टर्बेंस हो रही होगी गाइस, बीच बीच में जो है खांस रही हूं मैं। सेपरेशन, डेथ ने आप दोनों को सेपरेट करवाया है और यही डेथ है जो आप दोनों का रियूनियन भी डेफिनेटली करवा कर ही रहेगा, है ना। तो आपको बस अभी आपको बस इस ट्रस्ट में रहना है, आपको इस भरोसे में रहना है कि जो किया है वो ईश्वर ने किया है, कर्मा ने किया है, मेरे पर्सन ने नहीं किया। मेरे पर्सन तो बस एक साधारण से इंसान थे, है ना। बस उसकी उसकी सिचुएशन या हम दोनों का भाग्य कुछ ऐसा था जिसकी वजह से हमें जुदा होना पड़ा। पर ये सेपरेशन हमेशा के लिए नहीं है, बहुत लंबी सेपरेशन आप दोनों की ये नहीं होने वाली। बहुत जल्दी इससे आप दोनों को जो है मुक्ति मिलेगी, आज़ादी मिलेगी, ताकि एक नए तरीके से, है ना, आप दोनों की शुरुआत हो सके। रिश्ते में अगर धोखा ही धोखा होगा तो वो रिश्ता कितने दिन तक टिकेगा या निभेगा गाइस, आप भी जानते हो, है ना। तो इसीलिए अवेकनिंग का होना, इंसान का सुधरना बहुत ज़्यादा नेसेसरी होता है किसी भी रिश्ते को अगर आगे कर आगे बढ़ाना है तो। इसीलिए इस सेपरेशन से बिल्कुल भी घबराओ मत। ये सेपरेशन चंद पलों का है, पल भरों का है, जो अपने आप खत्म हो जाएगा वक्त के साथ। समझ गए? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है गाइस तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. तो पाइल नंबर टू, एन से लेकर जेड तक जिन्होंने भी चुना था, देख लेते हैं कि क्या आपके पर्सन को आपकी फिक्र है और ये व्यक्ति आपसे आखिर क्या छुपा रहे हैं, छुपाने के पीछे की वजह क्या है और क्या छुपा रहे हैं। इन दोनों ही टॉपिक्स को आज मैं कवर करने वाली हूँ। इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो आप स्किप मत कीजिएगा।
पूरी रीडिंग लास्ट तक देखिए। यूनिवर्स, आप क्या बताना चाहते हो? क्या इस व्यक्ति को इनकी फिक्र है और ये व्यक्ति क्या छुपा रहे हैं? आप गाइडेंस दीजिए universe. Oh, wow, guys, look at this. We have the lovers here. First card from the first deck. And we have maturity, number 6 आपके लिए खास। And we have inner voice number 2 भी आपके लिए खास। तो चलिए, ये रहे वो कार्ड जो आपके लिए यूनिवर्स ने भेजे हैं। डर काहे का, घबराहट काहे की, जब लवर्स यहाँ पर आ चुका है ऑलरेडी आपकी रीडिंग में। ईश्वर तो आपसे पुकार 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 कर कह रहे हैं कि समझो इस रिश्ते की वैल्यू को, समझो इस रिश्ते को, समझो इस इंसान को, समझो। तुम दोनों का प्यार बहुत पवित्र है, तुम दोनों के प्यार में कोई जो है दिखावटीपन नहीं है। तुम दोनों एक दूसरे के लिए ही तो बने हो, तुम दोनों को मैंने ही तो चुना है, तुम दोनों को एक होने के लिए ही तो मैंने मिलाया था, है ना। तुम दोनों कैसे इस भ्रम में रह सकते हो कि तुम दोनों जो है प्यार करते तो हो पर एक तरफा करते हो। आपको शायद यही एक कन्फ्यूजन है, आपको शायद यही एक डाउट हो रहा है कि मैंने तो भाई सच्चाई से प्यार किया है, मैंने तो वफा की है, मैंने तो कोई कमी नहीं रखी है। पर अगर आप ईश्वर की बातों को समझते हो या ईश्वर की बातों पर आपका यकीन है तो आप इस बात को समझ लो कि जो सामने वाला जो पर्सन है, जो शायद उतना आपके जैसा सक्षम नहीं था, जो आपकी तरह मैच्योर्ड नहीं था, जिसमें जो जो रिश्ते को समझ नहीं पाता था, है ना, आपके सामने कमज़ोर वो व्यक्ति था। पर इसका मतलब ये नहीं है कि उस व्यक्ति का प्यार आपके लिए आधा है या अधूरा है या ये व्यक्ति प्यार नहीं करता। ऐसा ऐसी नासमझी वाली बात पाइल नंबर टू प्लीज़ अपने दिमाग से निकाल कर बाहर की तरफ फेंक दो, क्योंकि ईश्वर आपसे कह रहे हैं तुम्हें बस ये गलत फहमी है कि तुम मुझसे प्यार करते हो, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि वो व्यक्ति भी तुमसे उतना ही प्यार करता है, तुम्हें उतना ही चाहता है जितना तुम उनसे चाहते हो, जितना तुम उसके लिए तड़पते हो। वो व्यक्ति भी तुमसे अनकंडीशनल लव करता है, यानी कि तुम दोनों एक दूसरे का ही क्या हो, तुम दोनों एक दूसरे का डिवाइन काउंटर पार्ट हो। यानी कि ऐसा ऐसा व्यक्ति जिसका जिसकी भरपाई कोई और नहीं कर सकता, जिसकी जगह कोई और नहीं ले सकता, जिसके जैसा प्यार आपको कोई और नहीं कर सकता और आपके जैसा प्यार इसे कोई नहीं कर सकता। इस तरीके का मतलब प्योर लव जिसे हम कहते हैं ना कि डिवाइन द्वारा बनाया गया, डिवाइन द्वारा चुना गया, ईश्वर द्वारा चुना गया, ईश्वर द्वारा भेजा गया प्यार है आप दोनों का। इसीलिए लवर्स होता है हमेशा जन्म जन्म का साथी, जन्म जन्म का प्यार। अब यहाँ पर दो कार्ड्स आए हैं जो आपके पर्सन की एनर्जी है, बीच में आप दोनों हो, यहाँ पर जो है दो कार्ड्स आए हैं। अब एक बात बता दूं कि आपके पर्सन पहले जैसे नहीं रहे, ये बात आपको क्लियर होना है कि ये व्यक्ति नासमझ हो सकता है, नादान हो सकता है, है ना, आपकी तरह रिश्ते की पवित्रता को ना समझने वाला हो सकता है। पर अब जो है इस व्यक्ति में बहुत सारे बदलाव आए हैं। मैं नहीं कह रही, ये ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि ये व्यक्ति बदल चुका है, इसका दिमाग अब सही फैसले लेता है, इस ये रिश्ते की कदर करता है। अब ये व्यक्ति आपके कनेक्शन को समझता है, अब आपके प्यार को समझता है ये ये व्यक्ति। तो आप इस भूल में मत रहना कि मेरा पर्सन पहले की तरह ही अब है, मेरे साथ अलग हो गया तो हो सकता है कि ये और भी ज़्यादा इमेच्योर हो गया, और भी ज़्यादा ये व्यक्ति नादान हो गया। ऐसा नहीं है। ये व्यक्ति तो अब जो है हद से समय के साथ साथ इस व्यक्ति की सोचने की, समझने की, रिश्ते को परखने की जो एक मैच्योरिटी होती है वो बढ़ चुकी है। यहाँ पर टू ऑफ टू का जो कार्ड आया है, इनर वॉइस का कार्ड आया है। अब ये सवाल आपके लिए है, ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि तुम्हारे मन में भी डेफिनेटली अभी कुछ चल रहा है, तुम्हारे अंतरात्मा में भी कुछ आवाज़ आ रही है इस कनेक्शन को लेकर। क्या आपके मन में लग रहा है गाइस कि ये व्यक्ति फेक है? आपके मन में ये आवाज़ आ रही है कि ये व्यक्ति सच्चा है? आपको लग रहा है कि प्यार सिर्फ आप करते हो, ये नहीं करता, या आपको ये लगता है कि उसकी तरफ से भी प्यार बहुत है, बस कुछ ऐसा हुआ है कि ये व्यक्ति मुझसे दूर हुआ है। आपके मन में जो आवाज़ अभी आ रही है ना गाइस, आपको उसे सुनना है। ईश्वर आपसे ये कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो लाखों लोग इस रीडिंग को देखते हैं उनमें से सारे के सारे लोग इस कनेक्शन में नहीं है। उन उनमें से सारे के सारे लोगों का प्यार इतना पवित्र नहीं है। उनमें से सारे के सारे लोग कुछ कार्मिक भी होंगे, कुछ ट्विन वाले भी होंगे, कुछ में मैच्योरिटी आई होगी, कुछ में नहीं आई होगी। इसीलिए आपके मन की आवाज़ को आपको सुनना है। ये आपके लिए गाइडेंस निकल कर आई है, अनदेखा मत करो। तुम्हारा मन वहाँ पर ईश्वर बसता है और ईश्वर जहाँ पर बसता है वहाँ से निकली हुई आवाज़ कभी भी गलत नहीं होती। तो आपको खुद ये डिफ्रेंशिएट करना है, आपको बस खुद ये जो है आ, सोचना है कि मेरा कनेक्शन इस व्यक्ति के साथ क्या सच में इतना पवित्र है या मेरा पर्सन ऐसा है ही नहीं। तो आपको बस अपने इंट्यूशन को समझ कर ही जो है फैसला लेना है, ठीक है। पर जो मेजर एनर्जी आई है सोलमेट वालों के लिए वो यही कहती है कि ये व्यक्ति आपसे प्यार करता है, आप आपके जैसा, आपके जितना, आपके ही तरह ये व्यक्ति आपको प्यार कर रहा है अभी भी, क्योंकि इस इंसान में अब जो है बहुत सारी चीजें बदली है, है ना। तो इनर वॉइस को आपको ध्यान देना है। इनर वॉइस यानी कि अंतरात्मा की आवाज को नकारना नहीं है। इंसान से गलती यहीं पर हो जाती है कि है ना, झूठ को भी हम सच ये नहीं, ये सच है, ये प्यार करता है, है ना, ये व्यक्ति धोखेबाज है, ये व्यक्ति अच्छा है, ये व्यक्ति बुरा है। हर चीज हमारी आवाज आती है, हमारे मन के अंदर आवाज आती है, बस हम इंसान उसे ना एक्सेप्ट करना नहीं चाहते क्योंकि डरते हैं हम, सच्चाई को सुनने से डरते हैं, है ना। तो वो डर आपको अपने मन से निकालना है। तो क्या इस व्यक्ति को आपकी फिक्र है? <coughs> ये व्यक्ति आपसे क्या छुपा रहे हैं? सवाल दो है।
Queen of swords, ace of swords. आप दोनों का कास्ट, रिलीजन, धर्म, परिवार सब कुछ अलग नजर आता है यहाँ पर। हैंगमैन, चैरियट, वाह। देखो अब दिखाने का तो मन नहीं था, है ना, क्योंकि ऑलरेडी मैं बॉटम के कार्ड को आज नहीं ले रही, पर देखो यहाँ पर भी वही कनेक्शन निकल कर आया है। मैं सिर्फ आठ कार्ड्स के आज रीडिंग करने वाली थी, पर ये बहुत इंपॉर्टेंट कार्ड आया था तो मैंने आपको दिखा दिया। हालांकि इसकी ज़रूरत है भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी हमारे पास लवर्स का कार्ड आ ही चुका है। सेवन ऑफ सोर्ड्स, मैंने कहा ना कि आपकी तरह मैच्योर नहीं था ये व्यक्ति। कनेक्शन को, प्यार को प्यार से ही संभालना होता है। प्यार को अगर धोखे से सींचने की कोशिश करोगे तो हालात और हालत ऐसे ही होगी जो यहाँ पर इनकी उल्टी पड़ी हुई है, हैंगमैन, है ना। किंग ऑफ कप्स, आप समझ रहा है आपके प्यार को। वाओ, वन साइडेड लव कर रहा है ये व्यक्ति आपसे। Six of wands, three of swords, great. तो चलिए गाइस, साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। कैंसर के लिए आज ये रीडिंग इंपॉर्टेंट है क्योंकि चैरिट हमेशा कैंसर की एनर्जी होती है। एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। फायर साइन लियो, सेजिटेरियस, एरीज या धनु, मेष राशि। Water sign cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। आज मैंने दो पाइल की रीडिंग की है। पाइल नंबर वन में भी अर्थ साइन नहीं आया, पाइल नंबर टू में भी अर्थ साइन नहीं आया। अब नहीं आया है तो क्या करेगा इस जो जो चीज़ें निकल कर आई है अगर वो आपके ज़िंदगी और आपके रिलेशनशिप से मैच हो रही है तो आपको रीडिंग देखना है, क्योंकि हमेशा साइन और एलिमेंट इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। तो गाइस जेमिनाई भी है, अच्छा यहाँ पर जेमिनाई भी है, मेजर अरकाना का। तो ये व्यक्ति क्या छुपा रहा है आपसे? और पहला प्रश्न था कि क्या इस व्यक्ति को आपकी फिक्र है? इस व्यक्ति को आपकी फिक्र बहुत है, बहुत ही ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि ये व्यक्ति एक तो लवर्स के कनेक्शन में है, डिवाइन कनेक्शन में है। दूसरा यहाँ पर ये अपने जो है डिवाइन काउंटर पार्ट से अलग हो चुका है, जुदा हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर किंग ऑफ कप्स में मैं देख रही हूँ कि ये व्यक्ति अभी सिंगल है, ये व्यक्ति अभी अकेला है, ये व्यक्ति किसी के प्यार में है, किसी के जुनून है, जुनून में है, किसी के लिए मदहोश है, किसी के लिए बेचैन है, किसी के लिए परेशान है, किसी के प्यार में डूबा हुआ है, किसी के प्यार को अपने मन में महसूस कर रहा है, पर ये सिंगल है। कहने का मतलब है इसका ये जो पार्टनर है, जो यहाँ पर आप दोनों है ना साथ में, देखो ईश्वर की छत्र छाया में आप दोनों साथ में बैठे हो और ये एक पार्टनर जो है निकल गया है, इनकी ज़िंदगी से चला गया है, फिर भी जो है ये व्यक्ति आपके इस प्यार को महसूस करता है। इनके तन बदन में, इनके भावनाओं में, इनके दिमाग, इनकी सोच में, हर जगह पर आप यहाँ पर हो, है ना। तो ये व्यक्ति अपने डिवाइन काउंटर पार्ट से अलग होकर भी आप में ही समर्पित है, आप में ही ये व्यक्ति खुद को महसूस कर रहा है, अपने अंदर आपको महसूस कर रहा है। Solo love, single love, separation के दौरान भी ये व्यक्ति आपको प्यार कर रहा है। तो ऐसी अवस्था में हम कैसे कह दें कि इस व्यक्ति को आपकी फिक्र नहीं है। इस व्यक्ति को तो हमेशा आपका ही प्यार चाहिए, आपकी ही फिक्र है। ये व्यक्ति आपके अलावा किसी के बारे में सोच नहीं पा रहा, ये व्यक्ति आपको भूल नहीं पा रहा। तो क्या इस व्यक्ति को आपकी फिक्र नहीं है? आपकी तो इतनी ज़्यादा फिक्र है कि ये व्यक्ति आप में इतना समाया हुआ है, खोया हुआ है कि ये व्यक्ति अपनी ज़िंदगी को आगे तक लेकर नहीं जा पा रहा। हैंगमैन क्या होता है? किसी का इंतज़ार करना। हैंगमैन होता है अपनी ज़िंदगी में बढ़ नहीं पाना, है ना। किसी का इंतज़ार ऐसा, मतलब किसी की बिछड़ने का गम इतना ज़्यादा हो गया है, है ना, कि उस इंसान के अलावा अब आगे जाने का, कुछ करने का, कुछ हासिल करने का, आ, कुछ सपने देखने का मन नहीं है। हैंगमैन इस इंसान की परिस्थिति को दिखाता है, जो परिस्थिति आपकी वजह से यहाँ पर जो है बनी है, आपके चले जाने की वजह से बनी है, आपसे दूर होने की वजह से बनी है। इस इंसान को ना रोशनी दूर दूर तक दिखती नहीं है। इस इंसान को बस इतना मालूम है कि एक दिन जो है मुझे मेरा प्यार मिलेगा, तब तक मैं इंतज़ार करूंगा। जी हाँ, ये जो रोशनी आपको दिख रही है, सूरज की रोशनी, इस इंसान के दिमाग के सर के पीछे बहुत दूर है, है ना, वो आ रही है। ये व्यक्ति बस उन चंद पलों का, उन सम, उस समय का ये व्यक्ति डट कर इंतज़ार कर रहा है, वहीं पर खड़ा होकर कि मेरा सूरज एक दिन मेरे ऊपर आएगा, मेरा सूरज एक दिन मुझ पर भी रोशनी बिखरेगा, मेरा सूरज जो है मेरे ज़िंदगी में खुशियाँ लेकर आएगा, मेरे पार्टनर को लेकर आएगा। और तब तक इस व्यक्ति को इंतज़ार करना है आपका, ये करेगा भी आपका इंतजार, because this person love is totally innocent. इस इंसान का, इस व्यक्ति का प्यार टोटली मासूम है। अब ये मत कह देना कि इसने तो मुझे धोखा दिया था, आपके कहने की जरूरत नहीं है। मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि इस व्यक्ति ने आपसे आपको धोखा दिया था। क्यों दिया था, ये भी वजह यहाँ पर निकल कर आ गई। ये व्यक्ति आपसे इतना ज़्यादा अनकंडीशनल लव कर रहा है, सेपरेट हो चुका है, है ना, फिर भी जो है इनकी आंखों के अंदर मुझे बस आपकी तस्वीर नजर आती है गाइस।
कारण क्या है, इस इस सेपरेशन के पीछे की वजह क्या है। तो आप, मैंने आपसे शुरुआत में ही मैंने जब तलवारें देख ली थी, यहाँ पर देखो एक तलवार, दो तलवार, तीन तलवार, चार तलवार, जब तलवारों की रीडिंग आती है ना तो इसको मैं डायरेक्ट कहाँ पर लाकर जोड़ती हूँ, जानते हो ना, धर्म आ जाता है, है ना, बीच में जा आती है मतभेद वाली बातें, है ना। इनका इनका परिवार का रहन सहन अलग है, आपके परिवार का रहन सहन अलग है। हो सकता है कि इनकी फैमिली में जो परवरिश है वो बहुत स्ट्रिक्ट है, बहुत बहुत जो है कंट्रोलिंग लोग यहाँ पर रहते हैं, माँ के बहुत करीब है माँ, क्योंकि किंग ऑफ कप्स जो होता है ना वो ना अपनी माँ को दुखी करेगा, ना पिता को दुखी करेगा, ना परिवार पर आँच आने देगा, है ना। वो अपनी ज़िंदगी को लुटाता है दूसरों की खुशियों के लिए। तो कहीं ना कहीं मैं देख रही हूँ कि इस व्यक्ति के और आपके बीच में भी यही तलवारें बहुत चली है। तलवारें चलने का मतलब इस व्यक्ति को डराया गया है, इस व्यक्ति को धमकाया गया है, इस व्यक्ति को जो है रो धोकर इस व्यक्ति को इमोशनली इतना ज़्यादा कमज़ोर कर दिया गया कि ये व्यक्ति आपसे सेपरेट हो जाए, आपसे अलग हो जाए, आपके बारे में ना सोचे, आपको ना देखे, आपके आपकी किसी भी इच्छाओं को पूरी ना करे, बस इन लोगों की इच्छाओं पर ये व्यक्ति जो है नाचता चला जाए। लट्टू कहते हैं ना कि लट्टू की तरह नचाते हैं लोग हमें, है ना, तो ऐसा ही कुछ नाच यहाँ पर नचाया गया है आपके पर्सन को। और इनकी सादगी, सिंप्लिसिटी की वजह से भी ये व्यक्ति जो है किसी को हर्ट नहीं कर पाया, आपको तो हर्ट कर दिया, खुद को भी हर्ट कर दिया, शायद दूसरों की मनमानी के आगे व्यक्ति झुक गया, है ना। तलवारें हमेशा यही दिखाती है कि प्यार को काटने के लिए, दो लोगों को हराने के लिए जो है तलवारों का इस्तेमाल हुआ है, यानी कि mother, family, caste, religion, society, आप इसे कुछ भी कह लो, आप दोनों का लैंग्वेज एक नहीं है, आप दोनों का पैसे रुपए में जो है आप दोनों ऊंच नीच हो, वो बहुत हाई स्टेटस के हैं या आप बहुत हाई स्टेटस के हो, या फिर यहाँ पर प्यार जैसी चीज़ें इनके घर परिवार में चलती ही नहीं है, प्यार का नाम लिया भी नहीं जाता। तो ऐसी चीज़ों की वजह से प्यार को जो है बलि का बकरा यहाँ पर बनना पड़ा है। अब यहाँ पर जो सेवन ऑफ सोर्ड्स आया है, ये कार्ड यही बताता है कि इस व्यक्ति ने धोखा तो दिया है, मतलब गारंटी दिया है। कैसे दिया है? बातों को छुपा कर दिया है। इस व्यक्ति ने कभी अपना अपना जो रियल जो है, जो इनका, इनकी जो रियल परिस्थिति है, इस व्यक्ति ने हमेशा आपसे छुपाई है और आपसे प्यार किया इस व्यक्ति ने, है ना। अपने इन इन उसूलों के बारे में छुपाया, घर के बारे में छुपाया, जो प्रेशर आ रहा है। तो एक जगह पर ना इंसान एक झूठ बोलता है ना, तो उसे छुपाने के लिए क्या करता है इंसान, दूसरा झूठ बोलता है, दूसरे को छुपाने के लिए वो तीसरा झूठ बोलता है। तो यहाँ पर भी यही हुआ है कि ये आपको भी खुश करने में लगा था, ये दूसरों को भी खुश करने में लगा था। इसी चक्कर में ये एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, मतलब लाइन कतार लगा दी इस व्यक्ति ने आपसे झूठ कर बोलने में, छल करने में, कपट करने में। इस व्यक्ति, ये व्यक्ति रुका नहीं, है ना। ये व्यक्ति हमेशा आपके सामने डरता था कि इसका जो असलियत है, इसकी जो सच्चाई है, इसकी जो परेशानियां हैं, अगर आपको पता चल गई तो उस दिन क्या होगा। तो इसी चक्कर में झूठ बढ़ता चला गया और आपका साथ छूटता चला गया और आपके रिश्ते में जो है इस व्यक्ति ने बेवफाई तो कर दी, पर बेवफाई करने के पीछे आज मुझे लग रहा है कि कोई बहुत बड़ा धोखा नहीं था, आज की रीडिंग में ऐसा लग रहा है कि बेवफाई या आपका साथ छोड़ने के पीछे जो भी था वो यहाँ ये प्रॉब्लम था, जो एक तलवार यहाँ पर चली है ना इनके ऊपर, आपके ऊपर, ये तलवार परिवार से आई हुई तलवार है गाइज, जिसकी भेंट आप दोनों का प्यार चढ़ गया और आप इस व्यक्ति को हमेशा ही जो है एक डिसलॉयल, बेवफा इंसान ही आप इस व्यक्ति को समझते चले गए। मतलब छोटी छोटी तकरार, छोटा छोटा झूठ इस रिश्ते में इतना जहर भरता चला गया कि उसे फिर रोकना मुमकिन नहीं हो पाया। अब यहाँ पर कुछ लोगों के केसेस में मैं आपको ये भी बता दूं कि ये व्यक्ति शादीशुदा भी हो सकता है, है ना, क्योंकि यहाँ पर जितना प्रेशर देख रही हूँ ना मैं परिवार का, है ना, इसे देखकर ऐसा लग रहा है कि बहुत, मतलब बहुत बहुत ही ज़्यादा एक ऐसी परिस्थिति में था ये व्यक्ति जहाँ पर इसके पास ना शादी करने के अलावा या लोगों की लोगों की हाँ में हाँ मिलाने के अलावा, इनके सामने झुकने के अलावा इसके सामने कोई रास्ता ही नहीं बचा था और इसने सरेंडर कर दिया कि चलो मेरी ज़िंदगी अब तुम लोगों के समर्पित है, तुम लोगों ने मेरे प्यार को तो होने नहीं दिया, चलो अब तुम लोग जो करना चाहते हो कर लो। तो मनमानी हुई है इनकी ज़िंदगी में, इनकी ज़िंदगी में मनमानी हुई है। अगर आपका पार्टनर ऑलरेडी मैरिड है तो ये इनकी खुशी से आ, किया गया फैसला नहीं है। कुछ लोगों की तो यहाँ पर मैं ये भी देखती हूँ कि आप दोनों की जो मुलाकात है वो मैट्रिमोनियल साइट के जरिए हुई है। कुछ लोगों के केसेस में अगर आपके पार्टनर ने मैरिज कर ली है तो वो भी मैं देख रही हूँ कि शायद फैमिली द्वारा ही दिखाया गया रिश्ता या मैट्रिमोनियल से ही चुनकर लाया गया, गया कोई रिश्ता था जिसके साथ इनकी मैरिज करवा दी गई है। अब सभी के पर्सन यहाँ पर मैरिड नहीं है, ये भी मैं बता दूँ, क्योंकि किंग ऑफ कप्स यहाँ पर जो आया है वो सिंगल दिख रहा है, है ना। तो अगर आपके पर्सन मैरिड नहीं है गाइस तो मैं आपको बता दूं, है ना, कि ये व्यक्ति अभी बहुत टूटे हुए दिल के साथ है। थ्री ऑफ सोर्ड्स। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जिस रिश्ते में ये इंसान जाएगा या गया है, मैरिज करके गया है या मैरिज, अगर ये मैरिज के बारे में सोच रहा है तो ये व्यक्ति किसी का होकर रह नहीं पाएगा। ये व्यक्ति किसी को ना सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन दे पाएगा, यानी कि शारीरिक सुख भी ये नहीं दे पाएगा, प्यार भी ये व्यक्ति उस, उस इंसान को नहीं दे पाएगा। मतलब तीन जिंदगी यहाँ पर खराब होने वाली है, तीन जिंदगी यहाँ पर बिखरने वाली है, क्योंकि यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स यही बताता है कि अगर मैं तुम्हें खुशियाँ नहीं दे पाया तो मैं खुद भी खुश नहीं हूँ और मैं तीसरे किसी को खुशियाँ दे भी नहीं पाऊंगा। तो बहुत ज़्यादा टूटी हुई अवस्था, टूटा हुआ दिल, दिल है, चीख चीख कर जो है ये व्यक्ति आपको ही प्यार कर रहा है, समझाना चाह रहा है कि मैं तुम्हें कैसे भूल जाऊँ, तुम तो मेरा प्यार हो, पहला प्यार। जी हाँ, कुछ केसेस में तो ये पहला प्यार ही मुझे नजर आ रहा है कि इस व्यक्ति ने आपके साथ पहला प्यार किया है, सच्चा प्यार किया है और कर भी रहा है। अब बात करते हैं उस कार्ड्स, उन कार्ड्स के बारे में जो यहाँ पर ये व्यक्ति अब आने वाले दिनों में करेगा। सबसे पहले तो मैं बता दूंगा इस चैरिट का एक्शन यहाँ पर क्यों आया है। चैरिट का एक्शन जरूरी भी था, चैरिट का एक्शन यहाँ पर आना बहुत ज़रूरी भी था, क्योंकि यहाँ पर जो तहलका मचा हुआ है ना, जो यहाँ पर, जो यहाँ पर लोग हैं, साजिशें हैं, जो यहाँ पर लोग बिल्कुल आपके पोर्शन को आपकी तरफ आने से रोक रहे हैं ना, ऐसे सिचुएशन में एक कठोर फैसला लेना ज़रूरी है, हिम्मत करना ज़रूरी है, बोल्ड डिसीजन लेना ही होगा इस व्यक्ति को, है ना। इस व्यक्ति को निकलना है यहाँ से, तो वो मामूली सा कोई छोटा मोटा एक्शन लेकर यहाँ पर कोई काम नहीं है गाइज, क्योंकि लड़ाई जो है ना, लड़ाई बहुत बड़ी है।
लड़ना है इन अपनों से, लड़ना है खून के रिश्तों से, और ये इतना आसान नहीं होता। पर ये व्यक्ति डेफिनेटली ये चैरिट का एक्शन आपके लिए लेकर ही रहेगा, लेगा ही, इसे ये करना ही होगा, क्योंकि ये है मेजर अरकाना और इसे रोकने की हिम्मत ताकत फिर इन मामूली लोगों में बिल्कुल भी नहीं होगी। ये करना करना चाहता है क्योंकि ये आपके प्यार से दूर नहीं हो पा रहा। ईश्वर को आप दोनों को ये करवाना है। यहाँ पर देखो बिछड़ गया है आपका व्यक्ति आपसे, और ईश्वर आप दोनों को फिर से एक जगह पर लाना चाहते हैं, एक दूसरे का भरोसा साथ देना चाहते हैं ईश्वर। तो इस इस ईश्वर के फैसले को पूरा करने के लिए ईश्वर ही यहाँ पर आए हैं। ईश्वर ही यहाँ पर इस व्यक्ति को मदद करेंगे ताकि ये व्यक्ति आपके लिए और इस रिश्ते के लिए फैसला ले सके। बहुत फिक्र करता है ये आपकी, बहुत चाहता है ये व्यक्ति आपको, और इसे इस बात का भी जो है मलाल है, दर्द है कि इसने जो है आपको, आपके साथ बहुत सारे तमाम झूठ बोले हैं। पर सच मानो गाइस, इस व्यक्ति ने जो भी किया है ना, इनकी मर्जी से नहीं हुआ है, ये सारी चीज़ें इनसे करवाया गया है। अब दूसरे सवाल पर आते हैं कि ये व्यक्ति आपसे क्या छुपा रहा है। पहला तो यही है, king of cups, hidden feeling होती है, आप जानते हो, छुपाना होता है अपना प्यार, अपना दर्द, अपनी भावनाएं, आपके लिए रोना, आपकी फिक्र करना, आपका केयर करना, सब कुछ तो इसने आंखें बंद करके भी छुपा रखी है और मन के अंदर भी छुपा रखी है। पर इसका प्यार इतना इतना तेज है ना कि वो इसे छुपा भी नहीं पा रहा, निकल रहा है इसके, देखो रोशनी कैसे निकल रही है इसके हार्ट चक्रा से। चीख चीख कर ये व्यक्ति आपको यही कहना चाहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, पर मैं तुम्हें वो नहीं दिखा पा रहा क्योंकि मैं उससे तुमसे हाइड कर रहा हूँ। किंग ऑफ कप्स हमेशा चीज़ों को हाइड करता है, आप जानते हो ना, सीक्रेट्स रखता है, चुप रहता है। क्यों? क्योंकि इसे लगता है कि मैंने अगर बोल दिया, मैंने जबान खोल दी, तो ये सिचुएशन जो अभी मेरे यहाँ पर है जिसे मैं हैंडल नहीं कर पा रहा है ना, तो दोनों दोनों जगह पर बातें बिगड़ जाएगी। इसलिए ये अपने इमोशंस को कंट्रोल करता है। सबसे पहले चीज़ ये आपसे अपना प्यार छुपा रहा है। कुछ लोगों ने हो सकता है कि आपसे अपनी मैरिज छुपाई है, ये भी मैं आपसे कह दूँ कि, कि, कि ये ऑलरेडी मैरिड था, किसी के साथ शादी हो चुकी थी, या फिर शादी का रिश्ता आ रहा था तब भी ये छुप छुप कर आपसे मिल रहा था, आपसे अपने कनेक्शन के कनेक्शन दूसरे रिलेशनशिप के बारे में छुपाई है, या फिर मैरिज कर ली उसे जो है आपसे दूर रखा, छुपाया। तो कुछ लोगों ने यहाँ पर आपसे अपना रिश्ता किसी और के साथ का छुपाया है, ऐसा दिख रहा है। बस छुपाने वाली बातों में यही दो चीज़ निकल कर आई है गाइज। पर मैं आपको इतना भरोसा दे सकती हूँ कि अगर इस व्यक्ति की मैरिज कहीं पर हो गई है तो भी ये व्यक्ति तन्हा ही है, क्योंकि ये व्यक्ति किसी और को आपका प्यार दे नहीं पा रहा। इसकी धड़कनों में आपकी ही नाम मैं सुन पा रही हूँ, इसकी आंखों में मैं आपकी ही तस्वीर देख पा रही हूँ। ये तो डूबा हुआ है आपके प्यार के समंदर में। तो मैरिज हुई है तो तीन जिंदगियाँ बर्बाद हुई है, मैरिज नहीं हुई है तो, तो मैं आपको ये भरोसा दिला सकती हूँ कि क्योंकि कर्मा चेंज होना पड़ेगा ना, थर्ड पार्टी से भी निकलने के लिए कर्मा चेंज होना पड़ेगा। तो इतनी आसानी से ये नहीं कह पाऊंगी मैं कि मैरिज हो गई है तो चट मंगनी पट गया और उसके बाद निकल कर आपके पास आ जाएगा, ऐसा कहना इतना आसान नहीं है। पर अगर ये व्यक्ति सिंगल है तो मैं डेफिनेटली देख रही हूँ कि ये व्यक्ति लड़ाई लड़ेगा, आपके लिए लड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर लड़ाई लड़ने वाले लोग अपने ही हैं, उनसे लड़ना इतना आसान नहीं है। तभी जाकर यहाँ पर लॉर्ड कृष्णा आए हैं सारथी बनकर। आप दोनों को एक करवाने का काम उनका ही है, क्योंकि इस रिश्ते को जो है एक होना ही है, इस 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 डिसीजन को जो है ईश्वर को पूरा करवाना ही है। इसके लिए ये व्यक्ति बहुत बड़ा कोई फैसला आने वाले दिनों में ले रहा है, समझ गए? तो चलिए देखते हैं अब एक मैसेज आपके लिए निकाल कर क्या है। स्टेबिलिटी इस रिश्ते में आ, मैं कहूँ गाइस, कभी भी एक कठोर फैसला या इस रिश्ते को लेकर कोई कॉन्क्रीट, जिसे हम कहते हैं सॉलिड बुनियाद, इस तरीके का बुनियादी जो है रिश्ता ये बन नहीं पाया, ढह गया, गिर गया, है ना। आपके पर्सन के द्वारा, आपके पर्सन की तरफ से कभी भी आपको ये मतलब सुकून नहीं मिला। आपको पता था मन में कि ये व्यक्ति किसी भी वक्त जा सकता है, आपको पता था कि ये व्यक्ति कभी भी धोखा दे सकता है, कभी भी पासा पलट सकता है, ये व्यक्ति उनकी सुन लेगा मेरी नहीं सुनेगा, क्या पता ये मैरिज करेगा या नहीं करेगा। तो आपके मन में भी ये डाउट हमेशा रहा है, क्योंकि इस व्यक्ति ने इस रिलेशनशिप को कभी वो बुनियाद, मजबूत बुनियाद दी ही नहीं, ये रिश्ता कभी मजबूत था ही नहीं। पर अब यहाँ पर स्टेबिलिटी का कार्ड आया है जो ये हमें बता रहा है कि डेफिनेटली ये रिश्ता मजबूत बनेगा, क्योंकि इस व्यक्ति का प्यार मजबूत है आपके लिए। इस व्यक्ति का और आपका जो रिश्ता है, कनेक्शन है, वो बहुत ही मजबूत है। आप दोनों ने पहले भले ही इस मजबूत मजबूत रिश्ते को, को परखा नहीं, समझा नहीं, आप दोनों से भी गलतियां हुई है, हो सकता है, पर ईश्वर इस रिश्ते को डेफिनेटली एक मजबूत पिलर से बनाएगा, फिर ताकि कोई भी कोई भी एक you know ऐरा गहरा आकर इस रिश्ते को तोड़ जाए, आप दोनों को अलग करवा करवा दे, ऐसा ना हो, है ना। तो मजबूती के साथ स्टेबिलिटी लेकर ये व्यक्ति डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी में आएगा, क्योंकि मजबूती ही होती है चैरिट का एक्शन, आप जानते हो इस बात को। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, जहां पर मुझे आपके पर्सन के मन के अंदर आपके लिए प्यार और फिक्र नजर आई है, और छुपाने वाली बातों में ये नजर आया है कि इस व्यक्ति ने शायद आपसे हो सकता है कि अपने कुछ रिश्ते छुपाए हैं, या फिर हो सकता है कि इस व्यक्ति ने आपको आपको जो है थोड़ा सा धोखा दिया है, गुमराह आपको किया है, कुछ चीज़ें जो इसने आपके सामने क्लियरिटी नहीं दी है उनका अफसोस इस व्यक्ति को है, और ये व्यक्ति आपसे अपना प्यार छुपा रहा है। जी हाँ, बहुत बड़ा प्यार जो इसने स्टोर करके रखा है वही ये व्यक्ति आपसे छुपाता हुआ नजर आया है। तो गाइज ये थी आपकी शॉर्ट एंड स्वीट रीडिंग। अगर आपसे रेजोनेट हुई है तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।